एस्टोसेज वारता, एस्टोसेज.com के प्रमाडित और प्रीमियम एस्टोलोजर से करें कभी भी सीधे फोन परबात, प्यार पैसा परिवार या कुछ और हर सवाल का सीधा और सठीक जवाब एस्टोसेज वारता की जरिये जोतिशियों को फोन लगाएं और किस्मत का साख पाएं नमस्कार, आप देख रहे हैं एस्टोसेज टीवी और मैं हूँ आपका अपना एस्टोगूरूम रगांक दोस्तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे अंक जोतिश राशिफल 2021 की अंक जोतिश राशिफल 2021 हमारे जीवन में अंकों द्वारा पढ़ने वाले प्रभाव को व्यक्त करता है हम सभी के जीवन में अंकों का एक प्रभाव है इसलिए ही अंक जोतिश के अधार पर हम वर्ष 2021 का भविश्य फल यानि अंक जोतिश राशिफल जानने की कोशिश करेंगे यह भी जानने की कोशिश करेंगे कि वर्ष 2021 अंक जोतिश के अधार पर आपके लिए किस तरह की संभावनाय बता रहा है हम सभी ये चाहते हैं कि साल की शुरुआत में ही हमें पता लग जाए कि ये साल हमारे लिए लगभग किस तरीके का रहने वाला है किस छेत्र में हमें किस प्रकार के प्रभाव मिलेंगे ताकि हम अपने वर्ष भर का लेखा जोखा जानकर अपने कारेों को और सही दिशा देकर उसमें इंप्रूमेंट कर सकें और अपने जीवन में उन्नती हासिल कर सकें जहां हमें आवशक्ता हो वहां ज़्यादा मेहनत करें इसी कड़ी में हम आपके लिए लेकर आए हैं अंक जोतिश राशिफल वास्ताम में अंक जोतिश राशिफल 2021 आप अपनी जनमतिथी के अनुसार जान सकते हैं आप ये भी जान सकते हैं कि आपकी नौकरी, व्यापार, विद्यार्थियों के लिए उनकी शिक्षा, लव लाइफ और जीवन के अन्य छेत्रों में किस तरह के मोड इस वर्ष आ सकते हैं तो फिर देर किस बात किया है दोस्तों, शुरू करते हैं अंक जोतिश राशिफल और जानते हैं कैसा रहेगा ये वर्ष आपके लिए एक बात जानने की है कि वर्ष 2021 सबसे ज़्यादा प्रभावित करेगा अंक पांच वाले लोगों को क्योंकि वर्ष 2021 का कुलियोग पांच है, लेकिन प्रभाव तो सभी अंकों के लोगों पर पड़ेगा तो आईए जानते हैं आपके अंक के लिए कैसा रहेगा अंक जोतिश 2021 के अनुसार वर्ष 2021 का प्रभाव आपको बता देना चाहूंगा कि ये जो भविश्यवाणी आपको बताई जा रही है ये आपके मूलांग पर आधारित है, ये है आपकी जनम तिथी पर आधारित मूलांग होता है, मूलांग अर्थाथ आपकी जनम तिथी में जो डेठ है उसका मूलांग, जैसे कि आपका यदि एक तारिक को हुआ है तो आपका मुलांग एक है यदि आपका जनम दो को हुआ है तो आपका मुलांग दो है लेकिन यदि आपका जनम 21 तारिक को हुआ है तो उसका सिंगल डिजिट में जाएंगे तो 21 यानि दो और एक मिलाकर तीन तो आपका मुलांग तीन होगा इसी पांच उनका होता है जिनका जन्म चाहे किसी भी वर्श ये किसी भी महीने में हुआ हो लेकिन जन्म की तारीक 5 हो, 14 हो ऐसे लोग या 23 तारीक, 23 तारीक, 5 तारीक, 14 तारीक को जन्में लोगों का मूलांच 5 होगा. यह अंक बुद्ध ग्रह से अधिश्टित है और इस वर्ष 2021 का अंक भी पांच है तो आपके लिए वर्ष बहुत महत्पूर्ण रहेगा अंक शास्तर के मूलांग पांच वाले लोग इस साल का जितना लाब उठा सकते हैं उन्हें उठाना चाहिए क्योंकि यह आपका ही साल है आपका स्वास्ते मजबूत होगा और चुनोतियों से लड़कर जीवन में सफलता अरजित करेंगे अंक चोतिश राशिफल के अनुसार विद्यार्थियों को प्रतियोगिता में सफलता के अच्छे योग दिखते हैं और आपकी महनत ही आपका सबसे बड़ा हत्यार बनेगी प्रेमी योगल के लिए यह साल अच्छा रहेगा आप रिष्टे की गंभीरता में एक दूसरे को काफी तवज्जो देंगे और वर्ष के मध्य से लेकर अंते महीनों में आपका विवा आपके प्रियतम से संभव हो सकता है इसलिए इस दिशा में प्रियास करें यदि पारिवारिक जीवन की बात करें तो उसमें कुछ उथल पुथल मची रहेगी आप अपने परिवार वालों को थोड़ा कम टाइम देंगे जिसकी वज़े से उन्हें आपसे शिकायत भी रहेगी यदि आप नौकरी करते हैं तो घर में इस तरह से आएंगे कि जैसे आपको केवल खाने और सोने से मतलब है लेकिन आपको इससे बाहर निकलने की कोशिश करनी चाहिए और परिवार वालों के साथ मिल बैटकर आपसी व्यवहार सुधारने की कोशिश करनी चाहिए अंक जोतिश के अनुसार आर्थिक मोर्चे पर यह वर्ष मिश्रित परिणाम लेकर आएगा आपके खर्च केवल आवश्यक कारवे उपर होंगे जो भविश्य में आपको आशा के अनुरूप परिणाम परदान करेंगे वर्ष की शुरुआत में आपकी आमदनी में वर्धी होगी नौकरी करने वाले लोगों को इस साल काफी अच्छे परिणाम मिलेंगे आपको साल के मध्य में प्रमोशन के भी अच्छे योग दिखते हैं यदि आप कोई बिजनस करते हैं तो विदेशी संपरकों का लाब मिलेगा इस वर्ष आपके मन में दूसरों का भला करने की इच्छा जगेगी जिससे आप सामाजिक सरोकार के कारे भी बढ़ चड़ करेंगे तो दोस्तो ये था अंक जोतिश राशिफल 2021 आपके मूलांग के लिए हम उम्मीद करते हैं कि नया वर्ष 2021 पुरानी सभी समस्याओं को दूर करते हुए आपके जीवन में सत्य, ज्यान, प्रेम, समरिद्धी, अच्छे स्वास्थे की नई सुभा लेकर आए इन्ही शुब कामनाओं के साथ आपका अपना एस्टोग्रू ब्रगांग